वे इस्टूरेंट हम तो अल्थ क्लास की हिंदी में जैसा कि आपने देखाए अपन क्या पढ़ रहते हैं दच्छीर भारत की एक जहलग पढ़ रहते हैं ये पढ़ रहते हैं इसमें कैंद्री भाव पढ़ा फिर हम ने क्या पढ़ा इसमें लेखा कै यह ता पुरा वद्रा याने यात्रा वर्ण अंदर तो सबसे पहले हमने कहा पढ़ा बताई थी मिनगों सबसे पहलों बेज बारां पहुंस्ते हैं और वहां का पहना रंग इस तिया क्या पसंद करती है पुरूश क्या पसंद करते वह उसके बीसे में पढ़े थे कि वहां के लोग चाय इपली नास इसके बाद वह नाडू प्रिविदेश में प्रिवेश करते हैं, उनकी फोसर पहनते हैं, हमने क्या पढ़ हैती है, यहां पर इमान दाली थे, फूत फूत के ब़री हु какая यहां पर सुध्य गी देखने को बहुतवा जास मिलता हैं अब यहां से हम पढ़ेंगे तविल लांडू को लांग कर जब केडर प्रिदेस में प्रिवेस किया तो सावन के अंदे हरा ही हरा दिखाइए दे रहा था यहाल सब जगे था ऐसा लग रहा था जैसे अधात South कैंट का पर पैदा वहां पैदा होने वाले लोगों को दो तीन ख्buhसले काफी नहीं होती थी गरीब जंगल में वहां तक तक और यह नहीं ज्ड़ 2012 कि वहां कि वहां किया हुआ कि अबाधी थी लोग जंगल में जाकर एक बारत में पानी पिर्व वर्वर आप को पानी ता भारत पाणी जीरे कर फार्वांडि तो नमक पानी के लिए आप पर गली गली बिखता है अब वो क्या कि त्रावण को कहां पर गये अब लेखक त्रावण को केरल में दिखाई दें लगाई यहां वे महा स्वेत की छवी धाण करती है उन्हें तमिल नांडू इस्तरी को समान हरा रंग पसंद नहीं था हुए उजले रंग के वस्तर पहनती थी यह बात इसपश्ट है कि सामुहिक जीवन के लच्छ करकी ही करके की जा रही है यो महराश्ट कमिल केरल राज्जो में ही नहीं समझ देश में भी सहरी इस्तिया आजकल वेजबूसा पहनती है ने सभी जगे समान द्रश्टी से पहनावा पहनने लगी है तमिल और केरल की नारी उसी तरह साड़ी पहनती है जिसका एक छोड दच्छिल कंदे से होता हुआ पीछे एड़ी से छूता हुआ है उसका सिर्सदा खुला रहने का रिवाज है धीरे धीरे उत्तर के सिच्चित घरों में भढ़ गया वेज भूसा में नारी भारती एकता का प्रतीक बनती है त्रामड कोड कोचिन में सिच्चा में अधिक प्रसान होने लगता और रहन सैन का इस तरह भी बहुत अधिक मुचा हो गया था आगन में अधिकतर प्रतीक छोटे चोटे घर के आगन में गली गली सुच्छता दिखाई देती हैं साब सुत्रा है और बिजली भी जगमगाती हुई दिखाई देती है वहां तक कैसा है कि पोश्ट आपिस छोटा सा दरवाजा और स्कूल बिना गाउं के तो बसते हैं जगा जगा पर आपको समझदार लोग मिलेंगे यह इतना अधि अधिक प्रचार है फिंदी का तो बहुत अधिक प्रचार है वहां के अधिकता शिचित परिवारों में कन्या संगी चित्रकलlt अधorg meant Whats uses समझती यह इने बिना हिंदि सीक्ष के उससर को समझती ऑने गाए नहीं समस्ते जाने हिंदि सीकस्तों बहुत जोरी माउत ads प्रतिवर्स इंटरमीडियेट में लगबग 6,000 लड़कियां परिच्छा दे करके परिच्छा देने बैठते हैं और परिच्छा के लिए हिंदी भी से को उहां पर अनिवार रूप से मानी गई परिच्छा के लिए हिंदी भी से कि इतना प्रिसिद्ध है अब कहां पहुंचा वह त्रवेंद्र से कन्य कुमारी की यात्रा उसके लिए बहुत रोचक थी त्रवेंद्र की बजारों में तो बहुत ज़्यादा आकास सक था इस त्रिया पूर्स नंगे पर चलाई चलते हूं क्योंकि अधिकतर 12 महेने में वहां पर बरसात होती रहती ही बूंदाबंदी होती रहती इसलिए कीर्स से बचने के लिए वहां की लोग क्या करते नंहिंगय पहुंच लते हैं विश विद्धय ले के कारे में नीव्रत होने से पहले मैंने समुद दरसन की इच्छ व्यक्थ की अब चंद्रा हासन वैलायू के साथ हम हवाई अड़े को चूती है समुद्र ट्रट पर पहुंच गया वहाँ समुद्र इतना उग्र था यहने बहुत जदा वह उपर उठ रहा था इतनी आवाज कर रहा था कि सामने छोडूर की लहरे भी छोटी मोटी किस्तियां दिखाई नहीं दे रही थी चोटी चोटी सी दिखाई दे रही थी और v testoster जा रही थी पहार से अब टी को शूब लहरे काईना चाहती थी यहने ऐसे चाहरी थी जिसे हमाई पैर को खाड़ का पने साथ ले जाना चाहती है पंतु हमने पैर ऐसे जमाई हुए थे कि लहरों छोड़कर हमको भाग गई हमारे पैर गीले पैर पानी से दूर डूब गए और लहरे अब नहीं आएंगी छड़ों फिर टकराकर जोका आये पैरे को बिखर कर हमें पुने घेर का पीछे और तेजी से आंगे दोड़ गया हम लहरे लेने में अव्यस्त होगे पैर जमे रहते हैं लहरे आती है और जाती है अब हमको क्या हुआ हो बहा हो ना बंद हो गया भाग बहा मतलब डर लगना उनको बंद होगे लेक कुछ फसले कुछ फसलें कुछ फसलें पर मचुल पर लेहरों में डाल रहें लो वर उपर नीचे कर रही है, लो अब मलों उनको देख रहा है, कि दूर से उनको किस्तिय को प्र सब्सक्राइब न करे महाँकरा तुछ है, एक ус उत vectors दोतक also, किस्तिया दोड़। वो डर नहीं रहे थे उसके बाद में समुद्र जब कुपीत होता तम नाजय ने कितने मच्वारों को लेव डूपता लोग बाग मच्वारे सुबह निकलते हैं और यह सोच कर निकलते हैं कि कहीं हमारे हम वापस आएंगे कि नहीं यह लहत नियती हमारी मौत बनकर नाचती है कई मौत बनकर ना जाए समुद्र दर्शन के पस्चा था मजायब घर में कहें जहां समुद्र की तरह तरह मच्वियां मच्वियों सर्पों केकड़ों कई प्राणियों को रखा गया था कहा जाता है कि भारत ये मतस संग्राल है अपने धंका यहां का एक अनंत सैनम मंदिर देखने को कहा गया है मंदिर में सिला हुआ वस्त्र या जूता पहन कर जाना निसिब्द था महिलाओं को साड़ी सिला हुआ वस्त्र ना होने कर वे मंदिर में प्रवेश पा सकती है मंदिर में मूर्ती की विशालता की दर्शनी है मैंने बहुत बड़ी विशाल मूर्ती है त्रवेंद्रम से वो कन्या कुमारी लगातार बस्ती होने से ऐसा जान पड़ था जैसे मानों त्रिवेंद्रम ही पचास मिल तक चला गया हो वह इतनी घनी अवादी थी मार्ग में गाड़ी पंचर हो जाने के आना पास में पर तमिल इस्त्रियां ताड की बनी हुई बाल्टी से पानी खीच रही थी हमको प्यास सी भी लग रही थी लेखक को लेखक उनके प पढ़ता था कि कान अब अधिक भार नहीं सह सकना इतना मोटा मोटा सोने का वह पहनी हुई थी इस्तरिया अभू शर्ण परिव्यार के एस्तरिया घरय Task Rad पकाम में लाती है और सोना इनके लिए तो हलकी वस्तूर की वस्तूर को पहनती सोना थो वह उनको अल्का समस्ति है क सूरच डूबने से पहले कंण्या कुहारी पहुंच गया शमूद Näंजत हो गया किना मिरें हुए हिंद सागर मिलप समुक्डफ सागर डाईएंर और अरफ सागर बाईएंention में बंगाल की खाड़ी का जल उचलू उचल कर तरंगित हो रहा था है ह को वहां पर हिंद महासागर में ये द्रस्त देखने को प्राप्ट हुआ कई नारियां समुद्र सूर्यास्त को देखने के लिए अस्त दिसा की राखे गड़ाय रहे पर बादलों ने सूर को अपनी आचल से मुक्त कर दिया धीर दिर अकास में चंद्र की देखा चमकने लगी अब होकर निरास होकर लोड कर एक कुमारी के मंदे में पारवरती के दर्शन के लिए यहां पर उघारे बदन जाना परता था यहां कि ऐसे पर्णनेत कता है कि श्यू भगवान जब साधी होने वाली थी तो बरात लेकर उहां पर नहीं पहुंच पाय थे जिसके कारण से कुमारी पारवत्ति अपनी खोज में चली गई थी जिसके कारण से पता चला था कि सवेरा होने से ग्यात हुआ थे कि सुचिंद्र कुमारी के नाम से विक्यात हुआ और मंदिय कहा जाता है कि 650 में वास करती माता पारवती जी मंदी्दि समुद्र के किनारे जहां समुद्र की सोववा भूस सुंदर है रात को दूर से आते हुए जहाजों का प्रकास तहरता हुए दीपक सजान पर दूर से जब आ रहा थे तुमको ऐसा लग रहा था जैसे कि जो जहाज तहर रहा था वो छोटे से दीपक के भाती दिखाई दे रहा था और भीतर काले पत्थर विशाल हुनमान की मूर्ती है यह म कलती है अब देखी पेज नंबर 77 में हम आ गए तिवेंद्रम जिसे तिरू अंतपूरम भी कहते है रात को भर लोटाई तिवेंद्रम और कन्यकुमारी की बीच की भूमी सुपारी काजू केला नारियल धान आदी से उर्वरा है समय कम हो समय उलेखा के पास बहुत कम था ज कुलिशिदाज्स जी का मंला अलब भासा में भी अनुवाद कर चुकिए उद्वाण पर भी रमाय्ल क्या मं कमा एल मल्लक बोली जाती है और साहित में वहां पर झाल झाल झाल